Hello guys, how are you? I think you are studying and you are enjoying your time. So guys, हम हमारे chapters को हमारे studies content interesting बनाने के लिए जो chapter भी हमने last complete किया, trigonometric function. So, इस chapter के हमारे almost 7 lectures complete हो चुके हैं. So guys, तो इसके interesting बनाने के लिए हमने इसका test reach एक quiz type में, एक test type में इसका organize किया है, और इसका timing रहेगा, जो next coming Sunday है, वो 14 अगस्त और timing है 10 a.m. टू के लिए हो रहे हैं. So guys, जो first rank रहेगा उसको 100 rupees price है, second rank वाले को 75 rupees और third rank वाले को 50 rupees price है. तो आपके लिए best opportunity है, इसके लिए आप ज़्यादा ज़्यादा इस video को share करें, और subscribe करें अपने friends तक, जो even 11th में है, जो 12th में है, और जो even 13th में जो preparation करें, वो सब इस exam को attend कर सकते हैं, और यदि वो अच्छे rank position लेते हैं, तो उनके लिए ये case price उनको दिया जाएगा through online mode. So, जो guys, अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं कियें, वो subscribe कर लें, हमारे से जो अभी तक नहीं जुड़ें, वो जुड़ जाएं, कि इनको PCMB coaching की requirement है, physics semester, math, biology, 4G, maths and advanced plus NEET, So, those guys can connect with us. So guys, ये test का timing है, ये day है और ये 14 अगस्त को तुमारा test होगा. So, first, जो हमारा last chapter, complete white arithmetic functions and identities, उसी का है, और इसका pattern, ये हमारा value as you point online platform है, जो भी बच्चे जुड़े नहीं है, वो हमार से जुड़ जाएं, connect हो जाएं, और VSEO that you will be selected if you follow us regarding these subjects, PCMB. So, इस test का pattern जो देख लेते हैं, वो एक बारे 30 questions, जो कि JMS का standard pattern है, जो new pattern है, उसके coding 30 questions, हमारा target 2022 है. So, 30 questions, JMS में आते हैं, 1 hour का paper होगा, day 14 अगस, test timing 10 a.m. 10 a.m. से start होगा. Means, 10 a.m. पर आपको video upload हो जाएगा, test का, जो test paper है, test paper का video, आपको fix 10 a.m. पर upload हो जाएगा. ठीक है, जो भी जितने minutes का होगा, 5 minutes, 10 minutes, 10 minutes, जो भी test का, आपके पास पूरे 30 questions आपके, बिल्कुल एक दम फ्रंट में आ जाएगा. और जिसमें से 20 आपके mcq होंगे, multiple choice questions और 10 आपके subject होंगे, जिसमें से आपको 5 optional होंगे, 10 में से आपको कोई भी 5 करना है, 5 out of 10, यानि 10 में से आपको 5 करना है, यानि 25 क्या होंगे, compulsory होंगे, each question क्या होगा, 4 number का होगा, negative marking, 1 marks क्योंगी, तो जो JMS का pattern रहता है, same, वोई pattern इसमें follow किया जाएगा, उसके बाद है, आपको जो answer seed देनी है, वो इस format में देंगे, सबसे पहले आपका नाम आएगा, आप कोई से class में 11, 20 या ड्रोपर है, तो वो mention करेंगे, आप कोई सी location से जगे है, वो आपको mention करना होगा, plus आपको जो भी आपके phone पे, Google पे और Paytm, mobile नमर है, जिसमें कि आप यदी 1st, 2nd, 3rd rank में आते हैं, जो price winning के लिए जो mobile नमर है, वो आपको mention करना पड़ेगा, plus लिखना पड़ेगा, ये Google पे से है, ये phone पे से है, या ये Paytm wallet है, इन तीनों में से जो आपके पास available होगा चाहिए, वो आपको friend का हो, parents का हो, किसी का भी ह ये रहेगा seat का, आपको एक कोई भी A4 side की blank seat लेनी है, या कोई भी copy का एक paper भी चलेगा, उसमें अच्छी से आपको clear ये चीज़े mention करनी है, plus आपको एक side की question number या answer, question number में 1, 2, 3, 4, जो भी रहेंगे, आपके MCQ, इस type से answer होगे, बाकी जो subjective होगा, उसमें आपको इस तरीके से answer लिखना पड़ेगा, measure करना पड़ेगा, तो ऐसे आपको ये answer sheet आपको क्या करनी है, अपलोड करनी है, तो upload के लिए email idea आपको ये बहुत important है, ये ध्याम में रखना है, इस email idea को आप अच्छे से पहले से अपने draft में जा करके, ये सारे complete कर लेना, उसके मैं आपको एक demo लिखा देता हूँ और ये within 10 minutes, यानि कि आपका 1100 पर आपका exam finish होगा, आपको 10, बिल्कुल fix 10 a.m. पर आपका video upload हो जाएगा, और पुरा one hour आपको मिलेगा, पुरा attempt करने के लिए, आपको ध्यान रखना पड़ेगा, अपने internet जो भी speed है, उन सब का पहले से आपको अच्छ 1110 के बाद में जो भी mail आएगा, इस seat का upload होकर के वो accept नहीं किया जाएगा, जो 1110 के अंदर अंदर आजाएगा, उनको सिफ accept किया जाएगा, so guys, इस test के बारे में ये था, मैं आपको Gmail का एक demo दिखा देता हूँ, जिससे आपको confirm हो जाएगी कैसे आपको पहले से ये काम करक आपके रखना है, जिसमें आपको direct question solve करके आशर feel करना है, और जैसे ही, आपका test जैसे 11M हो जाएगा, तो आपको within 10 minutes के अंदर इस seat को आपको upload करना है, और इस ML ID पर आपको send करना है, जो भी आपकी Gmail है, आपको मैं डेमो दिखा देता हूँ, कैसे आपको ML ID करना है, so guys, जो Gmail कर डेमो है, वो इधर से आपको पता चल जाएगा, मोबाल में भी आपको same option मिलेगा, आपको compose ब्याना है, और इधर ये ML ID आपको इसमें put करना है, value to as you point at the red gmail.com, so यह आपको पहले से करके रखना है, इसमें आपको subject में डालना है, submission of, submission of, test, submission of, test one, test करके रखना पड़ेगा, ergonometric function, उसके बाद में आपको क्या करना है, यह आपको यहाँ आना है, जो भी आपने, जहां भी file save कही है, चाहिए वो mobile भी कियो, या आपने, mobile से कियो, तो उधर से भी आप, gallery में जाके कर सकते हैं, मेरे desktop पे कोई भी file save हो, कि भी example मैं यह file save कर ली, open करना है, यह file हो गई और आपको क्या करना है, जैसे यह file attach you, आपको send पर click कर देना है, तो guys, यह important work था, यह आपको करना है, so, इसका अध्यान रखना है, और हमार साथ बने रही है, उस video को ज़्यादा ज़्यादा शेर कीजिए, ज़्यादा ज़्यादे लोग वो सब इसको try कर सकते हैं, तो ज़्यादा ज़्यादा मेरी request है कि यह ज़्यादा ज़्यादे student तक पहुचाने कोशिश करें, thank you, thank you so much